How to fix Instagram direct message option not showing and missing problem in Infinix नमस्कार दोस्तो स्वागर है आप सभी का तेकी राज YouTube चैनल पर आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपका जो direct message option show नहीं करते Instagram पे आप उसको कैसे fix कर सकते तो दोस्तो यदि आपका Instagram एकाउंट पे यदि आपका जो direct message का option है वो show ही नहीं करते यदि आपका direct message option missing है तो आप इसको कैसे fix किया जा सकते है आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ यदि आप जाना चाते हैं तो वीडियो के साथ बने रहेगा और साथी साथ चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को भी दबा दीजेगा और दोस्तो यदि आप online से पेसा कामाना चाते हैं तो आप हमारा वीडियो description में जाके check out कर सकते हैं तो आएए दोस्तो आज का हमारा वीडियो यहाँ पर start करते हैं तो सबसे पहले तो दोस्तो यदि आपका जो है इंस्ताग्राम पर direct message option शोर नहीं करते हैं तो यहाँ में दोस्तो मैं आपको एक trick बताऊंगा जिसे कि आपका problem fix हो जाएगा यदि trick से काम नहीं हुआ तो यहाँ में दोस्तो मैं आपको कुछ solution बताऊंगा जिसे कि आपका problem definitely fix हो जाएगा तो आएए दोस्तो यहाँ पर सबसे पहले तो हम trick को डेख लेते हैं तो यहाँ में दोस्तो trick क्या होगा आपको जाना होगा profile पे ठीक है profile में जाके दोस्तो आप किसी भी एक post को choose कीजिएगा उसके बाद उस post को जो है 10 लोगों को आप share कर दीजिए तो आए दोस्तो हम इसको करते हैं पहले तो प्रोफाल में जाए उसके बाद एक पोस को ले लीजिए और यहां में दोस्तो आप जो है इसको दस लोगों के साथ सेर कीजिए ठीक है तो शेर केसे करना है आपको यहाँ एर प्लेन का जो साइन है यहाँ पर आपको click करना है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको send करते जाना है ठीक है जब तक कि दोस्तों आप यहाँ पर 10 लोगों को share नहीं करते तो यहाँ में दोस्तों आपका problem fix नहीं होगा तो यहां में दोस्तो आप 10 लोगों को completely choose कीजिए उसके बाद आप दान पे क्लिक कीजिएगा ठीक है तो दान पे क्लिक करके इस post को जो है share कर दीजिए तो इसे के साथ दोस्तो शेयर करने के बाद आप जो है जाए अपने home page पे और अपना direct message option को चेक कीजिए याद फिर दोस्तो यदि आपको direct message अभी भी शो नहीं करते हैं तो आप log out कीजिए अपने account को उसके बाद फिर से login कर डीजिएगा आपका problem जो है missing का यहाँ पे fix हो जाएगा ठीक है यदि आपका direct message शो भी नहीं करते हैं तो इसी trick से दोस्तो problem जो है fix हो जाएगा तो दोस्तो by any chance trick से काम नहीं हुआ ठीक है by any chance trick से आपका problem fix नहीं हो पा रहा है तो यहाँ में दोस्तो आप क्या कर सकते हैं इसको back करके आप जाएगे अपने play store में और सबसे पहले instagram को search करके update कर डीजे क्योंकि दोस्तो जावी हम किसी भी application को update नहीं करते हैं तो यहाँ में दोस्तो प्रॉब्लेम जो है जरूर आती ही है ठीक है तो यहाँ में दोस्तो कुछ future वगेरा update नहीं करने के बदे से इस तरह से missing भी हो जाते हैं तो इसमें दोस्तो आप जो है instagram को update कर दीजेगा update करने के बाद आप यहाँ पे बेक कीजिए और जाएए instagram पे और चेक कीजिए कि आपका problem fix हुआ है नहीं हुआ है आप चाहे तो फोन को दुबरा restart करके भी चेक कर सकते हैं तो यह सब करके देखिए यदि problem fix होता है तो यहाँ में दोस्तो अच्छी बार है और दोस्तो मान लिजे by any chance इससे भी fix नहीं हुआ तो आपको जाना होगा profile पे उसके बाद इसको में इसे बेक कर देता हूँ profile में आने के बाद आपको यहाँ three lines में क्लिक करना है उसके बाद setting में चाले जाना है और दोस्तो आपको help का option जो है उसमें क्लिक करना है तो help का option जो है दोस्तो आपको उसमें क्लिक करना है यहाँ पे missing करके आप आच्छे से describe कर डिजीगा आपको यह problem कब से आ रहा है और यहाँ में दोस्तो आप यह problem कब से face कर रहे हैं ठीक है और इसी के साथ दोस्तो आप नीचे देख सकते एक प्लास साइन है तो आप उसमें screenshot भी भर सकते तो यह सब फिलाप करने के बाद आप य Instagram direct message आपको show नहीं करते हैं तो आप इन प्रोसेस से इसको fix कर सकते हैं मैंने आपको यहाँ पर ट्रिक भी बताया और solution भी बताया तो आपका problem जो है definitely fix हो जाएगा तो मुझे मेरे दोस्तों आपको जो है वीडियो पसना होगा तक्स राइग थालचिन